नमस्कार मैं हूँ दुर्गेश और आप देख रहे हैं डियन यादव जर्नलिस्ट अभी मैं मौजुद हूँ महनवा डुमडी में जी हाँ मनीश कश्चप के गौ में और उनके पैत्रिक आवास पर अभी मैं मौजुद हूँ और आपको जानकारी दे दें कि मनीश कश्चप नौ महने जेल में रहने के बाद परसों विते दो दिन पहले उनकी रिहाई होती है पटना के बेउर जेल से और रिहाई के बाद वो गया जाते हैं सिधे दसरत मांजी के गौ में लोगों को संदेश देने के लिए कि इस तरह से परवत पुरूष कहे जाने वाले दसरत जब जेल से बाहर निकलते हैं तो अपने घर आने के बावजुद पहले जो है दसरत मांजी के गौ में जाते हैं। हर चत पर दीप जला कर मनीश कशपजी का भव्य स्वागत किया। और जैसे ही मनीश कशपजी घर पर आने वाले थे लोगों को सुचना मिली। पहले ही मनीश कशपजी जेसे ही कल साम में घर पहुंचे यहाँ पर लाखों की भीर लग गई। हजारों नहीं, लाखों की भीर, जी हां, ये किसी को यकिन नहीं हो रहा था कि इतना भी भीर लगेगा, आप न तो किसी बड़े नेता के रैली में इतना भीर देखे होंगे, और नहीं किसी चुनावी सभा में इतना भीर देखे होंगे, यहां पर जो है कल, यही वो जगह है, और सामने हम चाहेंगे दिखाईए केमरामें से कि यही वो घर है मनिश कश्यप जी का यही गौ है जनमस्थल है पैतरिक घर है यहां का वीडियो आप लोग कई बार देखे होंगे कई बार इस घर को भी आप लोग वीडियो में देखे होंगे यही घर है और आपको बता दें जैसे ही मनिश का स्यपकल यहां पर पहुचते हैं, लाखों लोगों का भीर यहां पर लग जाता है और पायर रखने का भी जगा नहीं बचता है, तो यहां पर जो है, दो दिन पहले से ही अलग अलग राज्य से, जी हां बिहार से नहीं, अलग अलग राज्य से, बिहार के कोने कोने से तो लोग आये ही, लेकिन युपी से, हर्याना से, और कई राज्यों से, जारखन्ड से, कई परोसी राज्यों से भी लोग यहां पर काफ जलक पाने के लिए इंतजार कर रहे थे और आपको जानकारी देदें कि यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ थोड़ा जूम करके दिखाईएगा इधर देखिए सभी दर्शकों के लिए सभी जितने भी चाहने वाले हैं मनिश कशब के चाहने वाले हैं सबके लिए यहां पर खाना का भी इंतजाम जी हां दो रोज तीन रोज पहले से जो लोग यहां पर आ रहे थे पहुंच रहे थे सबके लिए खाना का रहना का इंतजाम आप लोगों को dny news के माध्यम से पहले भी हम लगातार वीडियो दिखा रहे हैं कि यहां पर बगल में स आज सुबह से ही फिर से मनिश कशपजी से एक मुलाकात, एक मुलाकात कے लिए लोग यहां पर फिर से जमा होना शुरू हो गए हैं, और अलग अलग जगहों से आसपास से भी लोग आ रहे हैं, और यह दिखाएए जरा घुमा के दिखाये, इन भीर को दिखाएए कि किस तरह से यहां पर जो है लगातार हमारे पत्रकार भाई मेडिया के कर्मी भी मेडिया भाई भी यहां लगातार लोगों का इंटर्व्यू कर रहे हैं कहां कहां से लोग आ रहे हैं अलग अलग राज्य से लोग आ रहे हैं लोग लगातार हमारे साथी लोग दिखा रहे हैं लैब इं किस तरह से उन्होंने चाही को दिखाने के कारण और जो हमारे पुरे बिहार में भ्रस्टाचार होता है लगातार उसको दिखाने के कारण मनिस कशब किस तरह से जेल गए थे और जेल जाने के बाद 9 महना के बाद जो है मनिस कशब की रिहाई होती है रिहाई के बाद वो अप पूरा वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो हमारे चेनल पर आप जा कर देख सकते हैं सभी लाइब अपडेट सभी वीडियो हमारे चैनल पर मौजुद है और अभी आपको हम यहां का तस्वीर दिखा रहे थे और एक देखिए यहां फूल माला जब मनीश का सपजी आये थे तो यहां पर अभी गारी लगी हुई थी मनीश का सपजी का और गारी से फूल माला निकला गया था गमचा निकला गया था लोगों ने जो अपना प्यार आसिरवाद दिया और गमचा देकर जो है लोगों ने सम कई जगा तो रास्ते में लोगों ने रोक रोक कर जो है मनिश कश्पजी को बहुत ही जवरदस्त तरीके से स्वागत किये गमछा और फूल मला से देखिए यहां पर निकाल कर रखा गिया है यही फूल मला है और यहां पर एक बोजहा फूल मला था अभी अंदर ले जाया गि ख्या और जो अपने मेहनत के बदोलत जो उन्होंने यह आपको देखने के लिए मिल रहा सी निक यहां करेंगे और दूर दूर से आए हुए लोगों से आपको हम मिलाएंगे कि क्या सोचकर और क्या दिल में खवाई लेके लोग आए हुए थे कहां से आए भाईया हम दो दूर से आए हैं पटना से यह बताइए कि आप क्या कर रहे हैं हम जो है जिस तरह से मनीश भाईया दसरत मांजी का जिवनी को बताने का प्रयास किये और सब से पहले जेल से निकलने के बाद वहां दसरत मांजी के गौँँ जितने दूरी होंगे उससे कहीं दोग-तीन गुनी जैदे दूरी से हम लोग आये हैं और वो भी बैक चला के हम लोग आये हैं आपके परियास बहुत बढ़िया है वहतर परियास कर रहे हैं लेकिन अब है कि आप अपनी पहचान बनाएए बिल्कुल और जो लोगों की समस्या ना विहार में बहुत समस्या है तो समस्या को दिखाईए बिल्कुल मेरा जो घर है ना उनके सामने जो रोड है वो तुटा हुआ है उनको हम लोग लगातार तो सभी भाईया के कहने का मतलब यही हुआ कि भाई जितने भी मेडिया वाले हैं जितने भी डिजिटल मेडिया के पत्रकार हैं आप लोग इमांदारी से काम करिये और जिस तरह से मनिश कश्यपजी अपने मेहनत के बदोलत आज जो ये धन कमाए हैं और पबलिक का लाखों लोगों का करोरों लोगों का जो प्यार और स खोलो करके आप संख्या में और बिहार के कोने कोने से कई राज्यों से भी यहां पर तमाम डिजिटल मिडिया के पत्रकार पहुचे हुए थे लगातार मनिश कसप जी का अपडेट यहां से दे रहे थे बाकी यह मनिश कसप जी के घर पर से यहां के महनवा डुमरी गौंश से मनिश कसप जी के घर से हमारा ये छोटा सा प्रियास आपको कैसा लगा कमेंट करके आप जरूर बताइएगा और विहार के से मनिश कसप के लिए आप क्या सोचते हैं एक कमेंट जरूर किजएगा वीडियो को जदा से ज़्यादा से शेर किजिए हमारे चेनल पर पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किजिए अगर फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो फोलो करिए बहुत-बहुत धन्यवाद जय हिंद जय विहार